हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज बिहार के law college के सीरीज़ में आज ये सतवां वीडियो है। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे anugrah memorial college gaya। ठीक है, ये anugrah memorial college जो है बहुत सारे कॉम्बिनेशन है कॉलेज का, ये अलग-अलग नाम से है। कोई अनुग्रह मेमोरियल मेडिकल कॉलेज है, anugrah memorial law college है। तो ये ग्रुप ऑफ कॉलेजेस हैं जिनका वेबसाइट जो है एक ही है। ठीक है, मैंने इस पे पूरी रिसर्च करी, कहीं पे भी इसके जो है दूसरे वेबसाइट नहीं मिले। और अनफॉर्चुनेटली ये हुआ कि जब मैंने इस कॉलेज को पिछले दो दिन से कांटेक्ट करने की कोशिश किया और मैंने जितने नंबर पे भी कॉल लगाया कि किसी ने भी प्रॉपर एक रिस्पांस नहीं दिया कि आपके कॉलेज के बारे में एक डिटेल बताने में सब असमर्थ रहे। सब ये बोल रहे हैं कि आप कॉलेज आइए, कॉलेज विजिट कीजिए तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिल जाएगी। तो जहाँ तक हमारा जो सोर्स है और मैंने बच्चों से कांटेक्ट किया, वहाँ के हिसाब से जो मुझे चीज़ें पता चली उस हिसाब से ये कॉलेज जो है कुछ ज़्यादा ख़ास नहीं है। बस ये है कि अगर आप लॉ करना चाहते हैं तो ठीक-ठाक कॉलेज है। अगर आप गया से ही बिलोंग करते हैं तो वहाँ पे आप आराम से जाके लॉ कर सकते हैं। किसी और सब्जेक्ट के बारे में मैं नहीं बात कर सकता क्योंकि किसी और सब्जेक्ट के बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है। लेकिन जहाँ तक लॉ की बात है तो उससे अच्छा मैं प्रेफर करता हूँ कि आप नवादा लॉ जो विधि विद्यालय है वहाँ जाके एडमिशन लें। इनकेस अगर नहीं मिल रहा है तो मजबूरी में आप यहाँ पे ले सकते हैं अगर आप अपना साल बचाना चाहते हैं और आपको एडमिशन लेना हो तो। बाकी कुछ और ख़ास यहाँ पे नहीं दिख रहा है। और जब जिस जिस कॉलेज की मैनेजमेंट इतनी बुरी हो तो शायद बहुत सारी चीज़ों वैसे ही पता चलता है कि चीज़ें अच्छी नहीं होगी। खैर मैं बुराई नहीं कर रहा, वो मैं अपना ओपिनियन बता रहा हूँ कि अगर anugrah memorial college वाले भी अगर मेरा ये वीडियो देख रहे हो तो वो कम से कम अपने इन मैनेजमेंट को कम से कम सुधारें। और आपने जो यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस में जो नंबर प्रोवाइड किए हैं कम से कम उनको तो इतना इन्फॉर्मेशन होना चाहिए कि हाँ आपके कॉलेज का प्रोस्पेक्टस कम से कम होना चाहिए, प्रोसीजर पता होना चाहिए। बाकी इन लोगों को किसी को भी कुछ भी नहीं पता है, सब बोल रहे हैं कॉलेज आइए, कॉलेज आने के बाद ही आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा। तो अगर anugrah memorial college वाले देख रहे हैं हमारे वीडियो तो इसको थोड़ा अच्छे से लें और कम से कम आप अपने वेबसाइट पे जो है और चीज़ें अपलोड करें। ठीक है, यहाँ पे आपके वेबसाइट पे भी कुछ भी नहीं है, कम से कम प्रोस्पेक्टस तो होना चाहिए, फी स्ट्रक्चर तो होना चाहिए, कोर्स डिटेल तो होना चाहिए कि अपने कौन सा कोर्स है। जैसे मैंने डिपार्टमेंट पे क्लिक किया तो यहाँ पे सारे डिपार्टमेंट खुल रहे हैं। ठीक है, लॉ से रिलेटेड कुछ भी नहीं खुल रहा। ठीक है, तो जो चीज़ है वो आपको थोड़ा सा और आपके अपने वेबसाइट को थोड़ा सा बूस्ट करने की ज़रूरत है। चलिए खैर, फिर भी जो मेरे रिसर्च से जो मुझे समझ आया उसमें ये है कि यहाँ पे लॉ की जो है सिर्फ एक ही कोर्स होती है तीन साल वाली। ठीक है, जिसमें 120 सीट है।
और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि ये जो है बार काउंसिल ऑफ इंडिया से अप्रूव्ड है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं लेना है आपको। Anugrah memorial law college Gaya नाम से है, तीन साल वाले कोर्स, 120 सीट है यहाँ पे, उन्नीस सौ चौंसठ से है कॉलेज। कॉलेज तो बाहर की पुरानी है, लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों इनके जो है वेबसाइट क्यों अपडेट नहीं है मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ है। दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे फ़ी है वो आपको जो तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार के बीच में आसपास पे एक साल का आपको खर्च पड़ेगा थ्री ईयर लॉ करने के लिए। ये कोई ऑथेंटिकेशन नहीं है, लेकिन हाँ, मतलब कॉलेज द्वारा बताया गया नहीं है, लेकिन मैंने कांटेक्ट करने की कोशिश की, कांटेक्ट ही नहीं हो, तो मुझे भी ये इन्फॉर्मेशन जो फ़ी के रिलेटेड है वो ऑथेंटिकेट ऑथेंटिकेट नहीं है। तो अगर कोई स्टूडेंट जाते हैं, आप कॉलेज विजिट कर सकते हैं, तो कॉलेज विजिट कीजिए और पता चले तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो यही था। इसमें एक सबसे चीज़ मुझे ये लग रहा है कि अगर बाहर के स्टूडेंट भी जाके एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आपके हॉस्टल की फैसिलिटी है, लेकिन सिर्फ गर्ल्स हॉस्टल है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा, अगर कोई गर्ल्स एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे हॉस्टल में रख सकते हैं, रह सकते हैं। बाकी इस वीडियो में इतना ही, क्योंकि इसके बारे में कुछ एज सच इन्फॉर्मेशन मेरे पास है नहीं जो मैं आपको बताऊं। और जो था बस ये था फ़ी, जो नॉर्मली क्वेश्चंस आते हैं फ़ी, ठीक है। और एडमिशन की बात करें तो एडमिशन के लिए भी इन्होंने डायरेक्ट कॉलेज बुलाया है, कॉलेज ही डायरेक्ट आपको एडमिशन के प्रोसीजर करेंगे। बाकी ऑनलाइन आप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का सिर्फ ऑप्शन आ रहा है। अगर आप चाहें तो रजिस्ट्रेशन कर ले, अगर कॉलेज वाले थोड़ा अवेयर होंगे तो आपको कांटेक्ट कर लेंगे, नहीं तो इससे बेहतर होगा कि आप कॉलेज जाके डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। और दूसरी बात की थ्री ईयर एलएलबी के एडमिशन के लिए आपको मिनिमम अगर जनरल हो तो आप 45% ग्रेजुएशन में मार्क्स होने चाहिए, और ओबीसी और एससी एसटी हो तो 42% मार्क्स होने चाहिए, तो आराम से आपको डायरेक्ट एडमिशन मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी दूसरे बिहार के law college के वीडियो के साथ। चलिए जब तक के लिए बाय बाय। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।